दोस्तों ये है मेरा डिवाइस redmi k20 Pro और इसके अंदर मैंने इंस्टॉल किया है लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट Xiaomi की तरफ से आने वाला HyperOS version 2.0। ROM info की बात करूँ तो यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो ऑप्शन देखने को मिलते हैं वो पुराने वाले ही हैं, बस थोड़ा सा स्टाइल चेंज हो चुका है। HyperOS यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। और डिटेल इन्फो और स्पेक्स की बात करूँ तो वो भी आपको बिल्कुल सिमिलर देखने वाला है, बट यहाँ पे एक चीज़ अलग दी गई है, वो है Android 14। कर्नल यहाँ पे मैंने मैनुअल फ्लैश किया हुआ है निजी का 268। ये परफॉर्मेंस और इम्प्रूवमेंट मतलब बैटरी के लिए अच्छा है, इसीलिए मैंने इसको इंस्टॉल किया था। अदरवाइज़ इसके अंदर दूसरा कर्नल आता है। और सिक्योरिटी पैच आपको सितंबर 2023 का देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इस रोम को मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और इसके अंदर कौन-कौन से बग हैं और कौन-कौन से अच्छे फीचर्स हैं वो सारे के सारे आज डिस्कस करने वाले हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें लॉक स्क्रीन को लेके, तो लॉक स्क्रीन इसकी आप देख पाओगे बिल्कुल ही सिंपल थी। दोस्तों लॉक स्क्रीन की बात करूँ तो आपको AOD दिख रहा होगा, डबल टैप करते हैं अनलॉक नहीं होता। प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिल जाएंगे। आप अलग-अलग वॉलपेपर और अलग-अलग क्लॉक स्टाइल चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आप चाहो तो अपनी मर्जी से कोई भी क्लॉक साइज चेंज कर सकते हो। ये वाला यूज़ करता हूँ और यहाँ पे मैं इसको चेंज करता हूँ। मैं यहाँ पे टेक्स्ट भी चेंज कर सकता हूँ और टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकता हूँ। जो क्लॉक है उसका आप कलर भी चेंज कर सकते हो। सिग्नेचर और क्लॉक दोनों के यहाँ पे कलर चेंज हो जाएंगे। अगर आप चाहते हो तो उसको किसी भी कलर में कर सकते हो। होम स्क्रीन की बात करूँ तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। विजिट्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे अच्छे विजिट्स मिल जाएंगे, लेकिन वो सारे के सारे चाइनीज़ लैंग्वेज में हैं तो मुझे नहीं लगता कि वो कोई यूज़फुल रहते हैं। होम स्क्रीन सेटिंग्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको बहुत ही कम ऑप्शन देखने को मिलते हैं, बहुत ही कम। सिस्टम नेविगेशन में आपको दो ही ऑप्शन मिलेंगे, बटन्स और जेस्चर का। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिस है, वो है switch back to previous app का, वो ऑप्शन यहाँ पे मिस है। अरेंज आइटम रिसेंट में आपको सिर्फ दो ही ऑप्शन मिलेंगे और कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। वॉलपेपर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको MIUI 14 के और HyperOS के दोनों के वॉलपेपर मिल जाएंगे। डार्क मोड और लाइट मोड दोनों के वॉलपेपर मिल जाएंगे, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। कंट्रोल सेंटर, इसका कंट्रोल सेंटर जो है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगा। इसके अंदर हमें काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं। एडिट पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे ना यहाँ पे और भी ऑप्शन है जिनको मैं ऐड कर सकता हूँ। और आप एक छोटी सी चीज़ नोटिस करोगे तो आपको ऊपर कोई भी सेटिंग का आइकॉन यहाँ पे नहीं मिलता। अगर आपको मेन सेटिंग्स के अंदर जाना तो यहाँ पे अलग से टाइल दे रखी है, क्लिक करो और सेटिंग्स का ऑप्शन खुल जाएगा। नोटिफिकेशन में आपको जो दिख रहा है वो बिल्कुल पुराना ही है, उसमें कुछ खास नहीं है, नया नहीं है। नोटिफिकेशन सेंटर ऐसा ही है इसके अंदर, लेकिन नोटिफिकेशन सेंटर में एक चीज़ मिस है यहाँ पे और वो है एनहेंस नोटिफिकेशन। मतलब आपके पास नोटिफिकेशन हिस्ट्री का कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं है, वो आपको नहीं मिलेगा। Android 13 के अंदर मिलता था लेकिन Android 14 के अंदर वो चीज़ नहीं मिल रही है। मुझे ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा।
कंट्रोल सेंटर के अंदर आपको एक चीज़ और देखने को मिल जाएगी, जो यहाँ पे आपको लेबल दिख रहे हैं। अगर आप उसको बंद करना चाहते हो तो यहाँ से उसको बंद कर दो और यहाँ से लेबल गायब हो जाएंगे। अब बात करते हैं ऐप्स एंड ब्लोटवेयर की। तो इसके अंदर बेसिक एप्लीकेशन जो है वो सारी की सारी चाइनीज़ वाली मिलती हैं। हमें कैलकुलेटर मिल जाता है, कैमरा मिल जाता है। कैमरा यहाँ पे हमें लाइका कैमरा दे रखा है, वो बिल्कुल लेटेस्ट और ग्रेटेस्ट वाला है। सारे फंक्शन वर्किंग में है, पोर्ट्रेट मोड भी वर्किंग में है और यहाँ पे फ्रंट कैमरा भी बहुत अच्छे से काम कर रहा है। गूगल फोटोज़ के अंदर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज देखने को नहीं मिलती है। रोम की जो सेटिंग्स है उसका यूआई थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे आप देखोगे तो Xiaomi cloud सबसे ऊपर है। माई डिवाइस आपने देखा बहुत ही ज़्यादा चेंज कर रखा है। WLAN यहाँ पे अच्छे से वर्किंग में है। ब्लूटूथ यहाँ पे अच्छे से वर्किंग में है। इनफैक्ट यहाँ पे जो ऑडियो है ब्लूटूथ की वो भी बहुत अच्छे से काम कर रही है। मोबाइल नेटवर्क की बात करूँ तो यहाँ पे आपको WLAN का ऑप्शन मिल जाएगा, make call using WLAN, but यहाँ पे वो वर्किंग में नहीं है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगा, वो है इंटरकनेक्टिविटी। इंटरकनेक्टिविटी वो है जो Xiaomi use करने वाला है अपने अदर डिवाइसेस के साथ एक ही जगह पे लिंक करके, जैसे एप्पल का इकोसिस्टम है वैसे ही Xiaomi का इकोसिस्टम बन जाएगा, तो उसके अंदर भी आप वो चीज़ें यूज़ कर पाओगे। वैसे मैंने इसको टेस्ट नहीं किया है, अगर आप चाहते हो कि मैं इसको टेस्ट करूं अपने Mi 11X के साथ तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि ये चीज़ मैं चेक करूं या ना करूं। और मोर कनेक्टिविटी ऑप्शन के अंदर आपको एक चीज़ मिस करनी पड़ेगी, वो है स्क्रीन कास्ट की। यहाँ पे वायरलेस डिस्प्ले का ऑप्शन नहीं है, लेकिन उसका भी सोल्यूशन है। आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगी, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। लॉक स्क्रीन के अंदर आपको सिर्फ चार पांच ही ऑप्शन देखने को मिलते हैं यहाँ पे, और कोई भी ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। और डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा देखने को मिलती है, वो है एआई इमेज इंजन के अंदर सुपर रेजोल्यूशन, ये आपको देखने को मिल जाएगा। प्लस MEMC technology आपको देखने को मिल जाएगी। रिफ्रेश रेट यहाँ पे ऑप्शन तो दे रखे हैं, बट सिक्सटी हर्ट्ज ही काम करेगा। और एंटी फ्लिकर मोड आपको बाय डिफॉल्ट रेगुलर ही देखने को मिलेगा। एडवांस टेक्सचर आप यूज़ कर सकते हो अगर आप चाहो तो, वैसे मुझे किसी काम का नहीं लगा अभी तक। और जो स्क्रीन ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिकली काम कर रही है, उसमें कोई इशू नहीं है। हाँ, धूप में थोड़ा सा आपको ब्राइटनेस कम देखने को मिलेगा, बट ओवरऑल ठीक है। साउंड एंड वाइब्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पे आपको साउंड थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, मीडिया के अंदर भी और रिंगटोन के अंदर भी, दोनों के अंदर आपको थोड़ा सा कम साउंड देखने को मिलेगा। वाइब्रेशन अच्छे से काम कर रही है, साउंड इफेक्ट जो है वो भी अच्छे से काम कर रहे हैं। Fingerprint, face data and screen lock ये भी बहुत अच्छे से काम कर रहा है। लेकिन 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 यहाँ पे जो allow face unlock when screen lights ups है वो आपको थोड़ा सा एनोइंग लग सकता है। जैसे कि यहाँ पे मेरा फ़ोन रखा है, वैसे तो जेब के अंदर भी ये बजता रहता है। फास्ट है, बहुत बढ़िया मुझे लगा। फेस अनलॉक बहुत बढ़िया से काम कर रहा है, लेकिन इसके अंदर एक छोटा सा इशू है। जैसे ही आप इसको फ़ोन जेब में रखते हो तो फ़ोन जेब के अंदर भी ये कैमरा पॉपअप हो जाता है और ये ऐसी वाली आवाज़ निकालता है, जो कि थोड़ी सी एनोइंग आपको लग सकती है। हाँ, आप इसको यहाँ से बंद कर सकते हो, लेकिन फिर भी ये काम करेगा। यहाँ पे फेस अनलॉक को लेकर मुझे कोई इशू नहीं है, लेकिन जो साउंड आता है उसको बंद करने का यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है। एडिशनल सेटिंग्स में आप सबसे पहले नोटिस करोगे लैंग्वेज एंड इनपुट के अंदर, तो यहाँ पे आपको सिर्फ पांच लैंग्वेज देखने को मिलती है और एनहेंस कीबोर्ड का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ऑटोफिल सर्विसेज आपको बाय डिफॉल्ट नॉन देखने को मिलेगी और आप उसको सेलेक्ट करके गूगल भी यूज़ कर सकते हो। जेस्चर के अंदर आपको सारे के सारे पुराने ऑप्शन मिलेंगे। मी ए आई अगर आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो, वैसे ये किसी काम का है नहीं क्योंकि ये चाइनीज लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। स्क्रीन रिकॉर्डर के अंदर आपको एक चीज एक्स्ट्रा देखने को मिलती है, माइक्रोफोन और सिस्टम। अगर आप दोनों की साउंड रिकॉर्ड करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। फ्रेम रेट अप टू 60 FPS तक रहेगा, इससे ज़्यादा आप यूज़ नहीं कर पाओगे। बाकी सारे ऑप्शन सेम टू सेम है, कुछ ज़्यादा फर्क है नहीं। फ्रंट कैमरा असिस्टेंट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा और आई बटन में आप चेक कर सकते हो कि ये कैसे काम करता है। और रही बात फ्लोटिंग विंडो की, गाइज ये यहाँ पे देखने वाली बात है। आप अगर नोटिस करोगे ना फ्लोटिंग विंडो को, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ एक्स्ट्रा देखने को मिलती है। मैं फ्लोटिंग विंडो को ऑन कर देता हूँ, प्ले स्टोर ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे आपको तीन डॉट दिखेंगे और तीन डॉट पे क्लिक करने के बाद मुझे ये सारे सारे ऑप्शन मिलते हैं। अगर मैं इसको चाहूँ तो यहाँ पे ऊपर वाले स्क्रीन पे यूज़ कर सकता हूँ, अगर मैं चाहूँ तो इसको पूरी स्क्रीन पे यूज़ कर सकता हूँ। मेमोरी एक्सटेंशन में अप टू सिक्स जी बी तक आपको देखने को मिल जाएगा। अकाउंट एंड सिंक्रोनाइज में आपको एक चीज़ मिस करनी पड़ेगी, वो है Xiaomi क्लाउड। उसका ऑप्शन यहाँ पे आपको नहीं मिलता है, उसका ऑप्शन सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही जगह पे मिलेगा और वो है यहाँ पे। यहाँ पे Xiaomi क्लाउड कीजिए और उसको आप टर्न ऑफ या टर्न ऑन कर सकते हो अपनी मर्जी से। एडिशनल ऐप फीचर के अंदर आप यूज़ कर सकते हो कि कौन कौन से आपको फीचर्स चाहिए या नहीं चाहिए। सपोज ये एंटरप्राइजेज मोड है, मैं इसको बंद कर देता हूँ तो यहाँ से वो चीज़ गायब हो गई है, और अगर मैं इसको ऑन कर दूँगा तो एंटरप्राइजेज मोड यहाँ पे आ चुका है। अब बात करते हैं थोड़ी सी रोम की परफॉर्मेंस को लेके। तो निजी का कर्नल डालने के बाद मैंने इसका टेस्ट लिया था वाइल्ड लाइफ का, जो कि आपके सामने है। ये थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा मुझे रिजल्ट देखने को मिला था। उसके बाद गीक बेंच सिक्स का रिजल्ट आपके सामने है वन थाउजेंड, ये काफ़ी ज़्यादा हाई मुझे लगा। आर ओ एस मतलब राफेल ओ एस के अंदर मुझे कभी भी ये देखने को नहीं मिला था। और सी पी यू थ्रोटलिंग टेस्ट आपके सामने है रिजल्ट, मैं इसको देख के हैरान था। तो भाई निजी का कर्नल डालने के बाद इसके अंदर गेमिंग काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गई थी। हाँ, थोड़ा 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 माइनर सा लैग कर रहा था, मुझे भी लग रहा था कहीं ना कहीं लैग कर रहा है, लेकिन हीटिंग इशू इसके अंदर बिल्कुल ना के बराबर था। मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी ऑन कर रखी थी और परफॉर्मेंस मोड भी ऑन था, उसके बावजूद भी यहाँ पे इसने इतना ज़्यादा लैग नहीं किया जो रेहान के बिल्ड्स में मिलता है। यहाँ पे मुझे लैग बहुत कम देखने को मिला और हो सकता है हाइपर ओएस वर्जन थ्री के अंदर और भी लैग कम देखने को मिलेगा। इसके अंदर सेटिंग्स की अगर बात करूँ तो ऑडियो एंड ग्राफिक्स के अंदर आपको मैक्स तक देखने को मिल जाएगा और परफॉर्मेंस मोड और गेमिंग मोड जो बैलेंस मोड है वो आपको सेम एज टीज पुराने वाला ही देखने को मिलेगा। तो गेमिंग के मामले में मैं इसको सेवन आउट ऑफ टेन दूंगा। अब बात करते हैं बैटरी को लेके, तो बैटरी बैकअप इसका कैसा है। देखो बैटरी का जो यूआई है वो बिल्कुल चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे बैटरी प्रोटेक्शन आपको मिल जाएगी। एडिशनल फीचर्स के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको चार पांच ऑप्शन मिल जाएंगे। कैचे क्लियर करने हैं, मोबाइल डाटा क्लियर करना है या फिर पावर ऑन ऑफ करना है। करंट मोड यहाँ पे बैलेंस है, परफॉर्मेंस है, अल्ट्रा बैटरी सेवर है और बैटरी सेवर है। यूआई अगर आप देखोगे वो थोड़ा सा चेंज कर रखा है इसके अंदर, और बैटरी एक्चुअल में कितनी चलती है वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों मैं सुबह इस फ़ोन को चार्ज करके लेके जाता हूँ और शाम तक आते आते इसके अंदर चालीस पैंतीस चालीस परसेंट बैटरी होती है, जिसमें मैं सारा दिन भर कॉल भी करता हूँ, कैमरा से फ़ोटो भी खींचता हूँ सारा दिन, उसके बाद भी इसके अंदर बैटरी बच जाती है। और गेमिंग की बात करूं तो गेमिंग के टाइम पे बैटरी कैसी थी, यहाँ पे आठ बज के आठ मिनट पे बैटरी इसके अंदर है पचास परसेंट और आठ बज के उनतीस मिनट पे बैटरी है इसकी चालीस परसेंट। तो इक्कीस मिनट के अंदर, मतलब बीस इक्कीस मिनट के अंदर इसने दस परसेंट बैटरी का ड्रेन किया है performance mode plus screen recording on होने के बावजूद। तो बैटरी बैकअप इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे निजी का कर्नल के बाद। उससे पहले अगर बात करूँ तो वहाँ पे बैटरी बैकअप मुझे इतना अच्छा नहीं मिल रहा था। रोम की सिक्योरिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको एल थ्री मिल जाएगा, वाइड वन एल थ्री का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। गूगल प्ले स्टोर के अंदर डिवाइस इज नॉट सर्टिफाइड है और सेफ्टी नेट स्टेटस आपको बाय डिफॉल्ट फेल्ड मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे प्ले स्टोर सर्टिफाइड नहीं है, इसीलिए आपको फेल्ड मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे गूगल पे पेटीएम यूज़ कर सकते हो आप, उसमें आपको कोई इशू नहीं आएगा। मैं भी खुद यूज़ कर रहा हूँ और वो अच्छे से काम कर भी रहा है। नोटिफिकेशन के लिए आपको एक चीज़ यहाँ पे एक्स्ट्रा देखने को मिल जाएगी, वो है यहाँ पे स्क्रीन फ्लैश और कैमरा फ्लैश। जैसे मैं प्रीव्यू करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे लाइट जल रही है और फ़ोन की जो स्क्रीन है वो भी ब्लू हो रही है। कैमरा फ्लैश मैं बंद करूंगा तो प्रीव्यू के अंदर आप देखोगे तो फ़ोन की स्क्रीन यहाँ पे चेंज हो रही थी। कलर उसका आप कोई भी चूज़ कर सकते हो, ऑरेंज, ब्लू, रेड, पर्पल। ये ओनली ऑन नोटिफिकेशन के टाइम पे या फिर कॉलिंग के टाइम पे ही काम करता है। कॉलिंग के टाइम पे स्क्रीन काम नहीं करती है, लेकिन फ्लैश लाइट अच्छे से काम कर रही है। दोस्तों अब बात करता हूँ मैं बग को लेके। बग इसके अंदर कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे आप नोटिस करना, कोई भी एप्लीकेशन खोलूंगा यहाँ पे नहीं खुल रही है, लेकिन ओनली कंट्रोल सेंटर या फिर नोटिफिकेशन सेंटर खोलता हूँ तो खाली नोटिफिकेशन सेंटर खुलेगा, यहाँ पे कंट्रोल सेंटर भी नहीं खुलता है। ये एक मेजर बग मुझे लगा था। फ़ोन अनलॉक करने के बाद भी ये कई बार ऐसा हो जाता है, फिंगरप्रिंट के बाद भी ऐसा हो जाता है। ओनली यही एक मेजर इशू है इसके अंदर। हो सकता है इन फ्यूचर ये ठीक भी हो जाए, देखते हैं आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। बाकी आपको ये वीडियो कैसी लगी मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना, और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ Subscribe जरूर कर देना। चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।